Hello and good morning students, welcome to Exam Insight. My name is Navya. तो आज हम 16th of October के सारे इंपॉर्टेंट current affairs देखेंगे। ये टॉप current affairs हैं जो एग्जाम ओरिएंटेड हैं, जो आप किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो ना, आपके काम में ज़रूर आएंगे। तो वीडियो को एंड तक थरली ज़रूर देखना। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं कि अगर आप किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो तो हमारे टेलीग्राम चैनल को जाके ज्वाइन कर लो, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। वहाँ पे हम रोज़ नए नए क्विजेस डालते हैं जो एग्जाम ओरिएंटेड होते हैं, तो आप उनको सॉल्व करके अपनी जीत की तैयारी को और पक्का कर सकते हो। एक और इम्पॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आपको देना चाहूँगी, हमारे ऑफलाइन सेंटर पे एक नया बैच स्टार्ट हो रहा है 16th of October से, ठीक है। ये कॉम्प्रिहेंसिव बैच है, कॉम्प्रिहेंसिव कोर्स है CDS, RRB, CET, IBPS, SSC का। ये इसकी वैलिडिटी है 1 ईयर की। फिलहाल इस पे 20% का डिस्काउंट चल रहा है, तो फटाफट से जाके इस ऑफर को ग्रैब कर लो, पता नहीं कब तक रहे, है ना। अब इसमें कुछ इंपॉर्टेंट पर्क्स भी आपको मिलेंगे, वो कौन से हैं? ऑफलाइन ऑनलाइन लेक्चर आपको यहाँ पे मिलेंगे, एक्सपर्ट फैकल्टी से पढ़ने का मौका मिलेगा, आप अपने क्यू एन एज भी सॉल्व करवा सकते हैं। साथ ही साथ में एग्जाम ओरिएंटेड लेटेस्ट कंटेंट आपको यहाँ पे मिलेगा, ऑनलाइन ऑफलाइन टेस्ट सीरीज आपको यहाँ पे मिलेगी, daily current affair अपडेट्स मिलेंगे, रिक्रूटमेंट अलर्ट्स आपको यहाँ पे मिलेंगे जो आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे भी मिलते हैं। आपको मैं बता दूं, अगर रिक्रूटमेंट अलर्ट से आप एकदम अपडेटेड रहना चाहते हो तो हमारे टेलीग्राम चैनल को जाके ज्वाइन कर लो, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। साथ ही साथ में यहाँ पे आपको रिकॉर्डेड लेक्चर मिलेंगे फॉर योर रिवीजन, ठीक है, और पीवाईक्यू प्रैक्टिस भी आपकी यहाँ पे होगी, ठीक है। चलो जी, इतना क्लियर हो गया आपको। ये थी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन जिससे आप अपनी एग्जाम को, एग्जाम की प्रिपरेशन को और पक्का कर सकते हो। चलो अब आज के current affairs देख लेते हैं। Current affairs देखने से पहले जो हमने थर्टीन ऑफ अक्टूबर को current affairs पढ़े थे उसका थोड़ा सा रिवीजन कर लेते हैं, फटाफट क्विक एंड शॉर्ट रिवीजन होगा ये, ठीक है। थर्टीन ऑफ अक्टूबर का था United Nation International Day for Natural Disaster Reduction. ये दिन क्यों मनाया जाता है? ये दिन मनाया जाता है जो भी नेचुरल कैलेमिटीज हैं जैसे कि अर्थक्वेक, फ्लड, इन सब से बचने के लिए, इनको प्रिवेंट करने के लिए इस दिन को, इसके बारे में अवेयरनेस फैलाने के लिए इस दिन को मनाया जाता है। आईएमएफ यानी कि इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड ने इंडिया का फाइनेंशियल ईयर 24 के लिए जो ग्रोथ फोरकास्ट है उसका अनुमान लगाया है 6.3%, ठीक है जी। Gaganyaan test space flight schedule हुआ है 21 अक्टूबर को, इसका जो प्रशिक्षण है वो 21 अक्टूबर को होगा, ठीक है। महाराष्ट्र गवर्नमेंट ने लेक लड़की स्कीम अप्रूव कर दी है, यानी कि इसका अप्रूवल महाराष्ट्र गवर्नमेंट ने दे दिया। लेक लड़की स्कीम क्या है? देखो, इस स्कीम के अंतर्गत ना जो पुअर फैमिलीज की गर्ल चाइल्ड हैं जो 1 अप्रैल 2023 के बाद पैदा हुई हैं, उनको यहाँ पे 1 लाख का एड यानी कि हेल्प जो है वो गवर्नमेंट देगी, ठीक है। तो यही है आपका लेक लड़की स्कीम। चलो फिर आता है पद्मश्री अवार्डी दया भाई शास्त्री का निधन हो गया कब? 10 अक्टूबर को, ठीक है। इन्होंने ये क्या थे? ये संस्कृत के इंडियन स्कॉलर थे। इन्होंने अपनी पूरी लाइफ दे दी संस्कृत एजुकेशन को आगे बढ़ाने के लिए, एक्सपैंड करने के लिए, ठीक है। Eighth BRICS international competition conference New Delhi में आयोजित किया जाएगा। आपको बता दूं ब्रिक्स का फुल फॉर्म सबको पता ही होगा, बट स्टिल ये ग्रुप है ब्राजील, रशिया, इंडिया, चाइना और साउथ अफ्रीका का, जिसमें साउथ अफ्रीका 2010 में इंक्लूड हुआ था। उसके पहले ये ग्रुप सिर्फ था ब्रिक नाम से, ठीक है। अब इंडिया का डायरेक्ट टैक्स कलेक्शन 18% तक अक्टूबर में पहुंच गया है, ठीक है। ए हेल्प प्रोग्राम झारखंड में लॉन्च किया गया। ए हेल्प प्रोग्राम है क्या, मोटे मोटे तौर पे आपको बता देती हूँ। ए हेल्प प्रोग्राम बेसिकली स्टार्ट किया जा रहा है महिलाओं के सशक्तिकरण के लिए। यहाँ पे महिलाओं को ट्रेनिंग दी जाएगी, उनको एजेंट बनाया जाएगा। जो भी फार्मर्स पशुपालन करते हैं, यानी कि जो जो भी फार्मर्स के पास गाय होती है, बफेलोज होती है, वो वहाँ पे जाएंगी, जो महिलाएं होंगी वो वहाँ पे जाएंगी एजेंट बन के, डोर टू डोर जा करके वो सबको अवेयर करेंगी कि अगर जैसे कभी भी पशु बीमार हो जाता है, कोई भी ऐसी इमरजेंसी हो जाती है, तो ऐसे में पशु का इंश्योरेंस करवा लेना चाहिए। तो इन सब की इंफॉर्मेशन वो वहाँ पे देंगी। तो बेसिकली ये है। तंजानिया के प्रेसिडेंट को जेएनयू यानी कि जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी की तरफ से ऑनररी डॉक्टरेट के सम्मान से सम्मानित किया गया। ये सम्मान इन्हें क्यों मिला है? ये सम्मान इन्हें इसलिए मिला है कि पेंडेमिक होने के बाद और ग्लोबली इतने चेंजेस होने के बाद, इतने चैलेंजेस होने के बाद भी इन्होंने इंडिया के साथ में जो संबंध है वो म्यूचुअली जो व्यापारिक संबंध है वो बनाए रखे, उनको और मजबूत किया, उसके लिए उन्हें ये अवार्ड, सॉरी ये सम्मान जो है वो मिला है। क्लियर है? रिवीजन हो गया हमारा। अब आज के current affairs देख लेते हैं। आज है 16 Oct यानी कि वर्ल्ड फूड डे। भोजन, पोषण, न्यूट्रिशन, कुछ भी कह लो, आजकल सरकार न्यूट्रिशन की तरफ बहुत ज्यादा ध्यान दे रही है। तो वर्ल्ड फूड डे की जो इस बार की 2023 की थीम है वो क्या है? Water is life, water is food, leave no one behind. इस थीम को रखने का मकसद क्या है? इस थीम को रखने का मकसद है ये बताना कि अगर खाना भी हम खाते हैं ना, उसकी फाउंडेशन भी पानी है। आपको खाना उगाने के लिए पानी चाहिए, पानी डालते हो तभी आपके पौधे या सब्जियां ये सब उगता है, अन्न उगता है, ठीक है। आप खाना बनाते टाइम वाटर का यूज़ करते हो, तो बेसिकली अगर फूड की फाउंडेशन देखी जाए तो वो पानी है, ठीक है। ये इस बार की थीम है। इस दिन को मनाया जाता है खाने की इंपॉर्टेंस के बारे में जागरूकता फैलाने के लिए, कोई भी खाना बर्बाद ना करे, सबको खाने की वैल्यू पता हो, दुनिया में कहीं हंगर ना बचे, सबको बराबर न्यूट्रिशन मिले, इसलिए ये दिन को मनाया जाता है। अब अगर हम न्यूट्रिशन, फूड, पोषण की बात कर ही रहे हैं तो सरकार ने इसके लिए बहुत सी स्कीम्स लॉन्च करी हैं। चलो थोड़ी सी बातचीत उसके बारे में भी कर लेते हैं।
देखो, सबसे पहले पोषण अभियान के बारे में बात करते हैं। Very important for your exam. पोषण अभियान क्या है? पोषण अभियान के अंतर्गत सरकार का मेन मकसद है छह साल से कम उम्र के बच्चे, लड़कियां पंद्रह से फिफ्टीन से फोर्टी नाइन ईयर्स तक की लड़कियां, प्रेग्नेंट लेडीज और लैक्टेटिंग विमेन, यानी कि जो फीड कराने वाली विमेन होती हैं, तो उनको अच्छे से न्यूट्रिशन प्रोवाइड करना, किसी में भी खून की कमी ना रहे। जैसे बच्चे होते हैं पाँच साल से भी कम के बच्चे होते हैं या कुछ महीने के बच्चे होते हैं, खून की कमी हो जाती है, इतना न्यूट्रिशन हो सबके अंदर कि किसी को भी खून की कमी ना रहे, इसलिए भी प्रेग्नेंट लेडीज़ की डाइट पे बहुत ज़्यादा ध्यान दिया जा रहा है, उनके पोषण पे भी ध्यान दिया जा रहा है, क्योंकि बेसिकली वही आधार है बच्चों का। अब ऐसा करने के पीछे सरकार का मेन मोटिव ये है क्योंकि ये जो बच्चे हैं और जो महिलाएं हैं, ठीक है, ये भविष्य है हमारे देश का, तो बेसिकली सबको न्यूट्रिशियस फूड प्रोवाइड कराना यहाँ पे गवर्नमेंट का उद्देश्य है। पोषण अभियान इसी के बारे में है, ठीक है। अंडरवेट बच्चे पैदा होते हैं तो उसको भी कम करने के लिए यहाँ पे पोषण अभियान स्टार्ट किया गया। प्लस ओडिशा की गवर्नमेंट ने यहाँ पे मुख्यमंत्री संपूर्ण पुष्टि योजना लॉन्च की थी। अब ये योजना के पीछे का उद्देश्य क्या है? देखो, ये जो मैं योजनाएं बता रही हूँ ये एग्जैक्टली आपके एग्जाम ओरिएंटेड ही है, तो इनको अच्छे से एक बार देख लो, ठीक है। ये जो मुख्यमंत्री संपूर्ण पुष्टि योजना है, इसके अंतर्गत उड़ीसा की गवर्नमेंट का मेन मोटिव ये है कि जो बच्चे हैं उनको फुल न्यूट्रिशन मिल सके। जो लड़कियां हैं पंद्रह से उन्नीस साल की, उनको सप्लीमेंट्स प्रोवाइड कराए जाएंगे, अगर उनके अंदर कोई भी कमी है उससे रिलेटेड उनको सप्लीमेंट्स प्रोवाइड कराए जाएंगे। जो कुपोषित बच्चे हैं इसके अंतर्गत उनको एक अच्छा फुल मील प्रोवाइड कराया जाएगा। जो कम कुपोषित बच्चे हैं उनको सत्तू, जिसको लोग छटुआ भी कहते हैं, वो प्रोवाइड कराया जाएगा, साथ में अंडे प्रोवाइड कराए जाएंगे। और जो प्रेग्नेंट लेडीज हैं उनको सूखा भोजन इस योजना के अंतर्गत प्रोवाइड कराया जाएगा। मेन मोटिव इसका है न्यूट्रिशन सबको प्रोवाइड कराना, क्योंकि यही जो सब मैंने बताया यही सब आने वाला भविष्य है। ओडिशा की गवर्नमेंट ने एक और योजना यहाँ पे लॉन्च करी है, क्या है? पद पुष्टि योजना। क्या है? पद पुष्टि योजना। अब ये योजना क्या है? देखो, ये जो योजना है इसके अंतर्गत जो बच्चे हैं उनको हाईली कुक्ड फूड, मतलब हाई क्वालिटी कुक्ड फूड उनको यहाँ पे प्रोवाइड कराया जाएगा, स्पेशली जो बच्चे रूरल एरियाज से बिलोंग करते हैं उनको, ठीक है। उसके बाद ओडिशा की गवर्नमेंट ने एक और स्कीम लॉन्च की है, that is ममता योजना। ममता योजना क्या है?
ममता योजना के अंतर्गत जो प्रेग्नेंट लेडीज है और न्यू बॉर्न बेबीज है ना, उनके हेल्थ और वेलबींग पे ध्यान दिया जाएगा। तो ये है आपकी ममता योजना। इसके अलावा सरकार ने मिलेट्स पे भी बहुत ज़्यादा फोकस करना स्टार्ट किया है कि हम सबको मिलेट्स खाना चाहिए, इसके लिए अवेयरनेस फैलाना सरकार ने स्टार्ट किया है। जी ट्वेंटी की मीटिंग भी जब हुई थी तो लंच और डिनर में मिलेट्स सर्व किए गए थे। तो बेसिकली मिलेट्स बहुत ज़्यादा न्यूट्रिशियस होते हैं, इसलिए सरकार मिलेट्स के बारे में इतनी जागरूकता फैला रही है। तो आप देख सकते हो पोषण की तरफ इस टाइम कितना ज़्यादा गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ध्यान दे रही है, ठीक है। तो ये सारी स्कीम्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये योजनाओं को अपने दिमाग में अच्छे से सेट कर लो, ठीक है। आने वाले और इंपॉर्टेंट डेज एंड डेट्स कौन से हैं आपको बता दूं। ये जो डेज एंड डेट्स होते हैं ना हर मंथ के, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं, इनको थरली देखा करो। ऐसा मत सोचना कि अरे इनमें क्या ये तो आएंगे नहीं, भाई यही आते हैं, ठीक है। तो अक्टूबर 24 को है यूनाइटेड नेशंस डे और वर्ल्ड पोलियो डे। फिर है 31 अक्टूबर को राष्ट्रीय एकता दिवस जो कि इंडिया में मनाया जाता है। क्लियर है आप लोगों को ये? चलो जी आगे चलते हैं। इससे रिलेटेड सवाल क्या बन सकता है आपका, वर्ल्ड फूड डे कब मनाया जाता है? तो अभी हमने देखा 16 अक्टूबर को, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट Current Affairs देख लेते हैं। यूपी ने गंगा की डॉल्फिन को स्टेट का एक्वेटिक एनिमल यानी कि जलीय जंतु घोषित किया है, ठीक है। अब उत्तर प्रदेश के सीएम योगी आदित्यनाथ ने ये अनाउंसमेंट यानी कि ये घोषणा की है कि अब से उत्तर प्रदेश का एक्वेटिक एनिमल है गंगा की डॉल्फिन। ये, आ, ये घोषणा करके उत्तर प्रदेश की गवर्नमेंट ने ये दिखाया है कि जो इनका कमिटमेंट है वाइल्ड लाइफ कंजर्वेशन का और एनवायरमेंटल प्रिजर्वेशन का, यानी कि वाइल्ड लाइफ का संरक्षण, ठीक है, जीव जंतुओं का संरक्षण और यहाँ पे एनवायरनमेंट का संरक्षण, ये सब की तरफ जो इनका कमिटमेंट है उसके लिए पूरी तरीके से जागरूक है, ठीक है। ये जो डिक्लेरेशन हुई है, ये जो घोषणा हुई है, ये कौन से कैंपेन के अंतर्गत हुई है? ये कैंपेन के अंतर्गत हुई है मेरी गंगा मेरी डॉल्फिन 2023 कैंपेन, इसके दौरान लॉन्च किया गया है, ठीक है। इतना क्लियर है आपको? चलो अब यूपी के बारे में बात हो रही है तो इसके बारे में बेसिक फैक्ट्स जानना इंपॉर्टेंट है वनडे एग्जामिनेशन के लिए, ठीक है। उत्तर प्रदेश की कैपिटल क्या है? लखनऊ, ठीक है। उत्तर प्रदेश के सीएम कौन है? योगी आदित्यनाथ, वेरी पॉपुलर, ठीक है। उत्तर प्रदेश के गवर्नर आनंदीबेन पटेल। उत्तर प्रदेश का रीजन क्या है? नॉर्थ इंडियन रीजन है, ठीक है जी। उत्तर प्रदेश का लैंड एरिया कितना है? Two lakh forty three thousand two hundred eighty six kilometre square, ठीक है। उसके बाद में उत्तर प्रदेश की ऑफिशियल स्पोर्ट कौन सी है? फील्ड हॉकी। क्लियर है? चलो आगे चलते हैं। इससे रिलेटेड सवाल क्या बन सकता है? कौन सी स्टेट ने रिसेंटली गंगा की डॉल्फिन को अपना स्टेट एक्वेटिक एनिमल घोषित किया है, यानी कि अपने राज्य का जलीय जंतु घोषित किया है? किसने किया है? अभी अभी हमने देखा Uttar Pradesh, that is option number D, correct. चलो आगे चलते हैं। चलो जी, राजस्थान के सीएम ने तीन नए डिस्ट्रिक्ट की स्थापना घोषित करी है, ठीक है। राजस्थान के जो सीएम है अशोक गहलोत, इन्होंने अनाउंस यानी कि घोषणा करी है तीन नए डिस्ट्रिक्ट्स की। क्या है उनके नाम? मालपुरा, सुजनगढ़ और कुचामन सिटी, ठीक है। इनकी इन्होंने घोषणा करी है। ये जो अनाउंसमेंट है ये जयपुर राजस्थान में हुए गौ सेवा सम्मेलन के दौरान की गई थी। जो डिसीजन है इनका, ये नई डिस्ट्रिक्ट्स बनाने का, ये किस पे बेस्ड है? पब्लिक डिमांड, यानी कि लोगों ने इस चीज़ की डिमांड भी की थी। साथ ही साथ बहुत जो बड़े बड़े लीडर्स हैं, जो कमेटी के मेंबर्स हैं, उन्होंने भी इसकी रिकमेंडेशन यानी कि सलाह दी थी, उस पर ये डिसीजन जो है वो लिया गया है, ठीक है। चलो अब आगे देख लेते हैं। <clears throat> जयपुर सिटी, सॉरी आपका जो है ये क्या कहते हैं इसको, हाँ राजस्थान की, सॉरी मैम कंफ्यूज हो गई थी, राजस्थान की, क्योंकि ऊपर ऊपर लिखा नहीं था ना, फॉर्मेशन लिखा था सिर्फ, तो मैम थोड़ा सा कंफ्यूज हो गई थी, ठीक है। राजस्थान की स्थापना कब हुई थी? 30 मार्च 1949 को। चलो जी, राजस्थान की स्थापना कब हुई थी? 30 मार्च 1949 को। इसकी कैपिटल क्या है? जयपुर है। डिस्ट्रिक्ट कितनी है इसमें? 33। गवर्नर कौन है? कालराज मिश्रा। सीएम कौन है? अशोक गहलोत। राज्यसभा सीट्स कितनी हैं? 10 और 25 है लोकसभा सीट्स। क्लियर है? चलो इससे रिलेटेड सवाल देख लेते हैं कि क्या बन सकता है। कौन सी स्टेट ने तीन नई डिस्ट्रिक्ट बनाने की घोषणा की है? तो हमारा आंसर है क्या? राजस्थान, ठीक है, क्लियर। चलो आगे चलते हैं। एट इंडियन प्रोडक्ट्स ने जीआई टैग रिसीव किया। आप देखो जीआई टैग होता क्या है। जीआई टैग के बारे में अगर आपको बताऊं तो किसी भी डिस्ट्रिक्ट या स्टेट की जब कोई चीज ओरिजिनली, कोई प्रोडक्ट ओरिजिनली उसी स्टेट या उसी डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करता है, जैसे दार्जिलिंग की टी हो गई, ठीक है, तो दार्जिलिंग की टी को जीआई टैग मिला हुआ है कि वो पर्टिकुलरली दार्जिलिंग से बिलोंग करती है। पंजाब हरियाणा के चावलों को मिला हुआ है कि वो पर्टिकुलरली पंजाब हरियाणा से ही बिलोंग करते हैं। इसी तरीके से जब कोई चीज़ कहीं से पर्टिकुलरली उसी स्टेट से, उसी डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करती है तो उसको जीआई टैग कहते हैं कि हाँ ये जीआई टैग इसको मिल गया है। अब ये जीआई टैग मिलता कैसे है? इसके लिए स्टेट को या डिस्ट्रिक्ट को जो भी मेंबर होता है, जो भी उस प्रोडक्ट का मेन वो होता है ओनर, वो जाके रजिस्टर करवाता है, उसके बाद में उसको जीआई टैग मिलता है। बाकी जीआई टैग बहुत लंबा टॉपिक है, अभी समझाने बैठूंगी ना तो ये Current Affairs चलते रहेंगे एक घंटे तक, ठीक है। तो अभी आगे बढ़ते हैं, मोटे मोटे तौर पे आपको जीआई टैग के बारे में मैंने बता दिया। अब ये जो आठ प्रोडक्ट्स हैं ये अरुणाचल प्रदेश के हैं तीन प्रोडक्ट्स, ठीक है, जम्मू कश्मीर के हैं दो प्रोडक्ट्स, तमिलनाडु का है एक और गोवा का भी एक है, उड़ीसा का भी एक है। देख लेते हैं कौन कौन से प्रोडक्ट्स हैं ये।
यक चुरपी जो कि अरुणाचल प्रदेश का है, ये एक डेयरी प्रोडक्ट है, ठीक है। उसके बाद खमती राइस, ये चावल है, ऑब्वियसली नाम से ही समझ आ गया, नमसई डिस्ट्रिक्ट अरुणाचल प्रदेश के ये। तीसरी चीज अरुणाचल प्रदेश की है टंगसा टेक्सटाइल, ये कपड़ों के कैटेगरी में आ गया, ठीक है, और चांगलांग डिस्ट्रिक्ट अरुणाचल प्रदेश। उसके बाद आता है उड़नगुडी पनांग पनांग करुपट्टी, ठीक है, ये तिरुनेलवेली डिस्ट्रिक्ट से आता है, तमिलनाडु से, ठीक है। उसके बाद आता है बसोहली पश्मीना। अब पश्मीना का तो नाम सुन के सबको जम्मू एंड कश्मीर ही याद आएगा ऑब्वियसली। पश्मीना एक तरीके का वूल होता है, आपने पश्मीना के शॉल भी सुने होंगे, ठीक है। तो इसको जम्मू कश्मीर के बसोहली के पश्मीना को यहाँ पे जीआई टैग मिला है। उसके बाद में उधमपुर के कलाड़ी को, कलाड़ी क्या है, कलाड़ी चीज है एक तरीके का, डेयरी प्रोडक्ट की कैटेगरी में आ जाता है, तो ये फूड स्टफ में ही आ जाता है। आपको बता दूं जीआई टैग कैटेगरीज में दिया जाता है, जैसे फूड स्टफ, जैसे अब आप कलाड़ी देख सकते हो, ये फूड स्टफ में ही आ जाएगा, ठीक है। याक चुरपी भी डेयरी प्रोडक्ट है, ये फूड स्टफ में ही आएगा। उसके अलावा एग्रीकल्चर होता है, अब जैसे आपने राइस देखे यहाँ पे, राइस क्या है, एग्रीकल्चर की चीज है, तो ये किसमें आएगी, एग्रीकल्चर की कैटेगरी में। तो इसी तरीके से कैटेगरी वाइज यहाँ पे चीज़ों को दिया जाता है। जैसे मैन्युफैक्चरिंग की भी होती है एक कैटेगरी, उसमें भी जीआई टैग दिया जाता है, तो कैटेगरीज अलग अलग होती है, ठीक है। उसके बाद में स्वीट डिश रसाबली जो कि ओडिशा से है, इसको भी जीआई टैग मिला है। गोवा के कैश्यू यानी कि काजू को जीआई टैग मिला है, ठीक है। ये सब चीजें पर्टिकुलरली इसी स्टेट इसी डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करती है, यहीं की वो चीज बेस्ट है, अच्छी है, ओरिजिनल है, ठीक है। चल आगे चलते हैं, इससे रिलेटेड सवाल क्या बन सकता है। याक चुरपी जिसको जीआई टैग मिला वो कौन सी स्टेट से बिलोंग करता है, अभी हमने देखा अरुणाचल प्रदेश से, और ये फूड स्टफ की कैटेगरी में इसको जीआई टैग मिला है। क्लियर? चलो आगे चलते हैं। इलेवेंथ सुल्तान ऑफ जौहर कब जौहर मलेशिया में नवंबर 2023 में आयोजित किया जाएगा, ठीक है। ये सुल्तान ऑफ जौहर कप 2023 जो है ये इसका इलेवेंथ एडिशन है। मैंने आपको पहले भी बताया है कि एडिशन संस्करण अच्छे से याद कर लिया करो, ठीक है। ये कहाँ पे आयोजित किया जाएगा, जौहर मलेशिया में, ठीक है। हॉकी इंडिया ने अनाउंस किया है कि 20 मेंबर जो Indian junior men's hockey team के हैं वो इसमें पार्टिसिपेट करेंगे, किसमें, eleventh Sultan of Johor cup में, ठीक है। ये कब से कब तक होने वाला है, ये अक्टूबर 27 को स्टार्ट होगा और फोर्थ नवंबर को ये इसका फाइनल होगा, ठीक है। क्लियर है? चलो आगे चलते हैं। अब जो 20 मेंबर्स इंडिया से खेल रहे हैं वो कौन-कौन है? गोल कीपर्स है Mohit H S, Ranvijay Singh Yadav, defenders के उसमें देखा जाए तो अमनदीप लकड़ा, रोहित, सुनील जोजो, सुखविंदर, अमीर अली, योगेंद्र रावत। मिडफील्डर्स के बारे में बात की जाए तो पुवन्ना सीबी, विष्णुकांत सिंह, राजिंदर सिंह, अमनदीप, सुनीत लकड़ा, अब्दुल अहद। उसके बाद फॉरवर्ड्स की बात की जाए तो उत्तम सिंह, अरुण सहानी, आदित्य ललागे, अंगद बीर सिंह, गुरजोत सिंह और सतीश बी। ठीक है, क्लियर। ये आपके सब मेंबर्स हैं जो इंडिया की तरफ से खेलेंगे। अब eleventh Sultan of Johor cup कहाँ पे आयोजित किया जा रहा है? ऑब्वियसली अभी अभी हमने देखा कहाँ पे, मलेशिया के जोहर में। ठीक है, क्लियर। चलो आगे चलते हैं। विवेक अग्निहोत्री ने अपनी लेटेस्ट बुक को लॉन्च किया। इनकी बुक का नाम क्या है? इनकी बुक का नाम है the book of life my dance with Buddha for success. आपको बता दूं ये बुक्स एंड ऑथर्स के भी क्वेश्चन बहुत ज्यादा एग्जाम में आते हैं, तो इसको भी अच्छे से एक बार गो थ्रू कर लिया करो। ठीक है, विवेक अग्निहोत्री है कौन? ये कश्मीर फाइल्स के डायरेक्टर है। कश्मीर फाइल्स बहुत पॉपुलर हुई, ठीक है, इसके ये डायरेक्टर है। इन्होंने अपनी लेटेस्ट बुक को लॉन्च किया है कहाँ पे? लखनऊ में। ठीक है, इन्होंने एक मेडिकल ड्रामा फिल्म भी डायरेक्ट की है 2023 में, कौन सी? The vaccine war. इस वैक्सीन वॉर को किसके बेस पे बनाया गया? बलराम भार्गव के द्वारा लिखी गई बुक के बेस पे इस ड्रामा फिल्म को बनाया गया, दैट इज वैक्सीन वॉर। ठीक है, भार्गव ने और भी बुक लिखी है, कौन सी? Going viral making of Covaxin the inside story, जो कि इनके पर्सनल एक्सपीरियंस पे बेस्ड है। क्लियर है? चलो अब और चीजें देख लेते हैं। इनसे रिलेटेड क्या सवाल पूछा जा सकता है इस वाले Current Affairs से related. The book of life my dance with Buddha for success के ऑथर का नाम क्या है? ऑप्शंस ये नहीं है। <laughs> ओके, तो क्या है? विवेक अग्निहोत्री। ये आप इग्नोर कर दो, ये मिस्टेक हो गई। ठीक है, विवेक अग्निहोत्री। ठीक है, चलो जी, चलो आगे देख लेते हैं। अनुराग ठाकुर ने एनिमेटेड सीरीज का जो ट्रेलर है उसका अनावरण किया है। अब यूनियन मिनिस्टर श्री अनुराग ठाकुर ने लॉन्च किया है trailer of Krish Trish and Balti boy. Bharat है हम। देखो क्रिश ट्रिश आपको दिखा देती हूँ, आप यहाँ पे देख सकते हो। ये जो कैट है ये है ट्रिश, ठीक है, ये है क्रिश जो मंकी है, और बीच में जो डोंकी है ये है बाल्टी बॉय। ये आइकॉनिक कैरेक्टर्स है एनिमेटेड मूवीज के। अगर आप एनिमेशन के बोलो तो ये आइकॉनिक कैरेक्टर्स है, ठीक है। तो इन्हीं को यहाँ पे लाया जा रहा है। इनके थ्रू क्या दिखाया जाएगा? इनके थ्रू दिखाया जाएगा 1500 से लेके 1947 जो आज़ादी का टाइम था, इनके थ्रू दिखाया जाएगा इंडियन फ्रीडम स्ट्रगल, यानी कि भारत को कितना स्ट्रगल करना पड़ा, कितना संघर्ष करना पड़ा, इस सीरीज के थ्रू ये दिखाया जाएगा, ठीक है।
इसको प्रोड्यूस कौन कर रहा है? इसके दो सीजन्स आएंगे और इसको प्रोड्यूस किया जा रहा है by Central Bureau of Communication, Ministry of Information and Broadcasting and Graffiti Studios. इसकी सीरीज जो है उसमें 52 एपिसोड्स होंगे, हर एपिसोड 11 मिनट का होगा, ठीक है, 11 मिनट्स ईच। ये जो सीरीज है इसमें मैंने आपको ऑलरेडी बताया बहुत मोस्ट आइकॉनिक कैरेक्टर्स होंगे, that is Krish, Trish and Balti Boy, ठीक है। क्रिश ये मूवी वाला क्रिश नहीं है, ठीक है। चलो अब ये जो सीरीज है ये कितनी लैंग्वेजेस में प्रोड्यूस की जाएगी, बहुत इंपॉर्टेंट सीरीज है ये, इसके बारे में आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है। हिंदी इसकी मेन लैंग्वेज रहेगी, उसके अलावा तमिल, तेलुगु, कन्नड़ा, मलयालम, मराठी, गुजराती, पंजाबी, बंगाली, असमीज, ओडिया और इंग्लिश में इसको प्रोड्यूस किया जाएगा, ठीक है जी। उसके बाद में ये जो सीरीज है ये किस किस इंटरनेशनल, अ, लैंग्वेजेस में इसको डब किया जाएगा? French, Spanish, Russian, Arabic, Chinese, Japanese और कोरियन, ठीक है, which makes it's very important, ठीक है। चलो आगे चलते हैं, इससे रिलेटेड सवाल क्या बन सकता है? अनुराग ठाकुर के द्वारा लॉन्च क्रिश, ट्रिश और बाल्टी बॉय भारत है हम, ये क्या है? मतलब ये, ये क्या है? वेब सीरीज है, मूवी है कि फिर, अ, टीवी सीरीज है, क्या है? तो ये क्या है? एनिमेटेड सीरीज है, ठीक है। ये हमने अभी पीछे ही देखा था। आप यहाँ पे क्रिश, ट्रिश और बाल्टी बॉय को भी देख सकते हो, ठीक है। चलो आगे चलते हैं। पेट्रोलियम मिनिस्टर ने twenty six energy technology meet Bharat Mandapam में इनॉग्रेट यानी कि उद्घाटित किया है। अब भारत मंडपम कहाँ पे है? हम सबको पता है न्यू दिल्ली में। यहीं पे क्या हुआ था? जी ट्वेंटी का मेन समिट भी हुआ था, ये तो सबको पता ही होगा, ठीक है। ये किसकी प्रेजेंस में हुआ? ये प्रेजेंस में हुआ श्री हरदीप सिंह पुरी की, जो कि ऑनरेबल मिनिस्टर है of petroleum and natural gas and housing and urban affairs. इन्होंने इनॉग्रेट किया क्या? Twenty six energy technology meet, कहाँ पे? भारत मंडपम न्यू दिल्ली में, ठीक है। इतना क्लियर है आपको। श्री हरदीप सिंह पुरी ने बात की कंट्री के अचीवमेंट के बारे में, जो भी कंट्री ने ग्रीन एंड क्लीन एनर्जी के सेक्टर में, इस क्षेत्र में जो भी अपने अचीवमेंट्स किए हैं उसके बारे में बात की। अब देखो पेट्रोलियम के बारे में बात हो रही है तो इंडिया कहाँ पे इसमें कौन सी पोजीशन पे बैठता है, चलो वो देख लेते हैं। तो अगर ऑयल के मामले में देखा जाए तो दुनिया का थर्ड लार्जेस्ट कंज्यूमर है इंडिया ऑयल में, ठीक है। और एलपीजी कंज्यूमर देखा जाए तो थर्ड लार्जेस्ट इंडिया है, फोर्थ लार्जेस्ट एलएनजी इंपोर्टर है इंडिया और फोर्थ लार्जेस्ट रिफाइनर भी है इंडिया, ठीक है जी। इतना क्लियर है आपको? चलो अब आगे चलते हैं। पेट्रोलियम मिनिस्टर ने इनॉग्रेट किया ट्वेंटी सिक्स एनर्जी टेक्नोलॉजी मीट कहाँ पर? तो अभी हमने देखा भारत मंडपम न्यू दिल्ली, ठीक है। चलो आगे चलते हैं।
इंडिया और स्विट्जरलैंड ने अपना 75 इयर्स ऑफ फ्रेंडशिप मनाया। अपनी दोस्ती का 75 इयर्स होने पर इन्होंने सेलिब्रेट किया। कहाँ पे सेलिब्रेट किया इन्होंने? कुमांग विलेज में, जो कि उत्तराखंड में है। ठीक है जी, यहाँ पे इन्होंने इसको सेलिब्रेट किया। उत्तराखंड बहुत प्यारा स्टेट है। चलो इसके बारे में कुछ बेसिक डिटेल्स जान लेते हैं। उत्तराखंड रीजन जो है वो नॉर्थ इंडिया में, इसके गवर्नर है गुरमीत सिंह, चीफ मिनिस्टर पुष्कर सिंह धामी। ठीक है, आप स्विट्जरलैंड की बात कर लेते हैं। तो कैपिटल क्या है? बर्न। ऑफिशियल लैंग्वेज क्या है? यहाँ पे कैपिटल लिखा नहीं है, मैं लिख देती हूँ। कैपिटल क्या है? बर्न। ठीक है, ऑफिशियल लैंग्वेजेस क्या है? जर्मन, फ्रेंच, इटालियन, रोमनिश। ठीक है, करेंसी क्या है? स्विस फ्रांक। इतना क्लियर है आपको? चलो अब आगे चलते हैं। क्वेश्चन क्या बन सकता है इसमें? इंडिया ने कौन सी कंट्री के साथ में रिसेंटली 75 इयर्स ऑफ फ्रेंडशिप के मनाए उत्तराखंड में? तो अभी अभी हमने देखा किसके साथ में? स्विट्जरलैंड के साथ में। ठीक है, चलो आगे चलते हैं। तंजानिया के साथ में क्या हुआ था? तंजानिया की प्रेसिडेंट को क्या मिला था? ऑनररी डॉक्टरेट। ऑनररी डॉक्टरेट के सम्मान से तंजानिया की प्रेसिडेंट को सम्मानित किया गया था। कहाँ पे? जवाहरलाल यूनिवर्सिटी के द्वारा। ठीक है, क्यों सम्मानित किया गया था? क्योंकि इन्होंने इंडिया के साथ में पेंडेमिक और बहुत से चैलेंजेस जो ग्लोबली सब फेस कर रहे थे, उसके बाद भी इंडिया के साथ में इन्होंने जो ट्रेड संबंध है, जो व्यापारिक संबंध है, वो बहुत मजबूत रखे। इसके लिए इनको ये सम्मान मिला था। ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है, इसलिए मैंने आपको बताया, इसको अच्छे से अपने माइंड में सेट कर लो। ठीक है, चलो अब लास्ट देख लेते हैं। नितिन गडकरी ने सेवन ब्रिज प्रोजेक्ट्स जिनकी कॉस्ट है 118.50 करोड़, इनको अप्रूवल यानी कि मंजूरी दे दी है। ये जो प्रोजेक्ट है इसको किसके अंतर्गत मिला है ये अप्रूवल? सेतु बंधन स्कीम के अंतर्गत इसको अप्रूवल यानी कि मंजूरी मिली है। ठीक है, किसके लिए? अरुणाचल प्रदेश के लिए। लोकेशन कौन सी होंगी ये सेवन ब्रिजेस की? East Kameng, lower Dibang, west Kameng, lower Siang, east Siang और लोअर सुबनसिरी डिस्ट्रिक्ट। ठीक है, कौन से टाइप के ब्रिजेस होंगे? RCC bridge, steel composite bridge, double lane steel composite bridge with RCC decking. ठीक है, ये जो स्कीम है इसका मेन फोकस क्या है? कनेक्टिविटी। रूरल एरियाज और रिमोट एरियाज को कनेक्ट करना इसका मेन फोकस है। ठीक है, कौन सी स्कीम के अंतर्गत? सेतु बंधन स्कीम के अंतर्गत। क्लियर? चलो।
बहुत एग्जाम ओरिएंटेड current affairs मैं आपको कराती हूँ जो आपसे एग्जाम में पूछा जाएगा, तभी आपको मैं इस टाइप के बेसिक फैक्ट्स जरूर बताती हूँ, ठीक है। अब कौन सी चीजें आपके वनडे एग्जाम में पूछी जा सकती है? अरुणाचल प्रदेश की स्थापना कब हुई थी? 20 फरवरी 1987 को। कैपिटल क्या है? ईटानगर। डिस्ट्रिक्ट कितने हैं? 26। गवर्नर कौन है? कैवल्य त्रिविक्रम परनायक। राज्यसभा सीट्स कितनी है? एक, और लोकसभा सीट्स कितनी है? दो। तो ये थे आपके आज के टॉप current affairs. चलो अब आपको एक होमवर्क भी दूंगी। चलो उससे पहले इससे रिलेटेड सवाल क्या पूछा जा सकता है वो देख लेते हैं। सात ब्रिज प्रोजेक्ट्स को अप्रूवल मिला अरुणाचल प्रदेश के लिए कौन सी स्कीम के अंतर्गत? उड़ान स्कीम, सेतु बंधन स्कीम, सतत स्कीम या निर्विक स्कीम? तो आंसर है सेतु बंधन स्कीम। क्लियर है? अब अपना होमवर्क भी देख लो। आपको लग रहा होगा मैम को होमवर्क देने की बड़ी जल्दी है, हाँ है। कमेंट सेक्शन में इसको सॉल्व जरूर कर लेना, ठीक है। गगनयान मिशन की टेस्टिंग को कहां पर कंडक्ट किया गया? दिल्ली, बेंगलुरु, चेन्नई या श्रीहरिकोटा, ठीक है। लेक लड़की योजना कौन से स्टेट से रिलेटेड है? महाराष्ट्र, गुजरात, तमिलनाडु या उड़ीसा, ठीक है। इसका आंसर मेरे को कमेंट सेक्शन में बताओ, जिसका भी आंसर सही होता है मैं उस पर एक लाइक जरूर दे देती हूँ, ये आपको पता ही होगा अगर आप कमेंट करते हो तो। Now this is me Navya signing off. Video informative लगा हो लाइक शेयर कमेंट सब्सक्राइब सब कर देना। Bye bye, take care.